लिख करके गुहार लगाई है। शिक्षक नेताओं ने ऐच्छिक स्थानांतरण यानी कि उनके इच्छा के अकॉर्डिंग ट्रांसफर और स्कूल की टाइमिंग 10 बजे से लेकर के 4 बजे तक करने की मांग की है। शिक्षकों ने शनिवार हाफ डे, दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ में पहले की तरह छुट्टी देने की मांग की है। साथ ही टीआरई थ्री के तहत आपको बता दें, साथ ही साथ आपको बताते चलें कि आरटी के तहत देखिए बयालीस सौ रुपए वाला ग्रेड पे ग्रेचुइटी और पीएफ देने की भी मांग रखी है। शिक्षकों का कहना है कि 15 अगस्त से हर हाल में सरकार उनकी मांगों को पूरा करे। शिक्षक नेताओं से बात की है संवाददाता रजनीश कुमार ने।
बिहार के शिक्षकों की कई मांगें पूरी हुई है, कुछ और मांगें हैं जो बची हुई हैं। ऐसे में शिक्षक नेताओं ने एसीएस एस सिद्धार्थ से मुलाकात की और पत्र देकर उनसे मांगें पूरी करवाने की अपील की। आप लोगों ने मांग पत्र सौंपा है, क्या डिमांड है?
बिहार शिक्षा विभाग के एसीएस महोदय से मुलाकात किया और उनसे कहा है कि आप बिहार के छह लाख शिक्षक को राइट टू एजुकेशन के नियम तीन के उपनियम तीन के तहत और नियम तेईस के उपनियम तीन के तहत जो स्केल है, ग्रेड पे है, वो आप बयालीस सौ वाला दे दीजिए, ऐच्छिक स्थानांतरण दे दीजिए, जबरन किसी भी शिक्षक का जो सक्षमता पास किए हैं उनका आप विद्यालय से उनको मत हटाइए, जो प्रोन्नति का लाभ है वो हमको दे दीजिए। उम्मीद करते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जो हमारी ये मांग बची है उसको जरूर पूरा करेंगे। और विद्यालय का समय तो पूरा उम्मीद है कि अब पंद्रह अगस्त को ये आदेश जारी हो जाएगा कि 10 से 4 विद्यालय चलेगा माननीय मुख्यमंत्री के निर्देश।
छुट्टियां मिली और कौन सी छुट्टी चाहिए?
दुर्गा पूजा, छठ, दीपावली, जितिया का जो छुट्टी अभी कटा हुआ है उसको पूर्ववत बहाल कर दिया जाए।
क्या लग रहा है जो सक्षमता पास किए हैं एक लाख सत्तासी हजार, उनका ऐच्छिक स्थानांतरण होगा?
नहीं नहीं, ये तो ऐच्छिक अंतरण होना ही चाहिए और उनका मौलिक अधिकार है।
पूरा कर पाएंगे?
निश्चित रूप से अभी तक जो जो लग रहा है वो गुणात्मक सुधार कर रहे हैं। पूर्व में जो भूल हुई है विभाग से, शिक्षकों को प्रताड़ित किया गया है, इससे इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, विभाग है, सरकार है, उनका काम है, लेकिन जो भूल हुई है उसको सुधारने में ज़रूर लग गए हैं, इसलिए हम उनको धन्यवाद ज्ञापित करते हैं और आशा करते हैं कि शनिवार को हाफ किया जाए, 10 से 4 विद्यालय किया जाए।
सरकार कदम उठा रही है और माननीय मुख्यमंत्री का जो पहल है, शिक्षा मंत्री का, नए हमारे एस साहब सिद्धार्थ साहब का जो फोन है, पहल है, वो एक जमीनी स्तर का पहल है। शिक्षकों के हित में सोच रहे हैं और जो जो हम लोग की चिर परिचित मांग रही है, लंबी सी मांग है, पूरी हो जाएगी तो हम लोग सरकार के साथ खड़े हैं, हर फैसला मानने के लिए तैयार।
भी यही चाहते हैं कि हम पढ़ाने के लिए तैयार हैं, हमें उन्मुक्त रहने दीजिए, हम पर दबाव नहीं दीजिए। यही वजह है कि 10 से 4 या ऐच्छिक स्थानांतरण या जो बाकी छुट्टी बची हुई है उसमें कटौती अब ना हो और जो छुट्टी में कटौती की गई है उसे फिर से वापस दिया जाए, यही मांग है। और इसी को लेकर शिक्षक जो है एकजुट होकर शिक्षा विभाग से ज्ञापन सौंपे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि 15 अगस्त से पहले सरकार इनकी मांगें जरूर पूरी करेगी। कैमरामैन सुबोध के साथ रजनीश कुमार, न्यूज़ 18 पटना।
पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय।